नमस्कार दोस्तों मैं हूं आमिर और आप सीख रहे हैं Photoshop का Complete Course वे भी Certificate के साथ अगर आपको नहीं पता कि यह Photoshop Course करने के बाद आपको Certificate कैसे मिलने वाला है तो Certificate कैसे मिलेगा इस चीज का जो वीडियो है उसका लिंक हमारे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने आपको दे दिया है आप उस वीडियो को जा करके जरूर देखिएगा और साथी साथ आप इस वीडियो को अभी के अभी लाइक कर दीजे और अगर आप चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजे और अपने दोस्तों में इस को जरूर से शेयर करिएगा तो चलिए इस वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं सबसे पहला काम आपको क्या करना होगा सबसे पहले आपको एक पेपर के उपर अपना सिगनिचर कर लेना है पैन से कुछ इस तरीके से देख लीजे जैसे मैंने यहाँ पर कर रखा है और इसकी फोटो ले लेनी है आपने और इसको आपने फोटोशॉप के अंदर इस तरीके से इंसर्ट कर लेना है जैसे कि देखिए मैंने भी एक पेपर पर साइन किया और इसकी कैमरे से फोटो ले ली अपने फोन के कैमरे से ही ली है बेसिकली मैंने फोटो ठीक है और simply मैंने इसके अंदर import कर लिया है ठीक है open कर लिया signature ठीक है अब मैं चाहता हूँ कि इस signature को जो मैंने यहां पर किया है इस signature को मैं इस piece of paper के उपर letter के उपर यहां पर मैं add करूँ देखिए कहां पर add करना है मेरे को तो यहां पे जहां मैंने लिख रखा है na Sincerely STP Amit Kumar यहां नीचे साइड में में वेको add करना है तो अब मैं इसे कैसे add कर सकता हूँ कैसे एकदम professional लगेगा यहां पे ठीक है तो उसी को आज की स्वीडियो में हम सीखने वाले हैं ठीक है वो कैसे करेंगे देहां से देखिए सबसे पहला काम आपको जो यह signature आपने इस तरीक से लिखा है इस तरीक signature लिखा हुआ जो भी आपके sign है इसको select करना पड़ेगा ठीक है तो क्या आप यहां magic wand tool से इस तरीक से select करेंगे देखिए ऐसे तो अगर आप ऐसे करते रहेंगे तो यह करते ही रहेंगे और यह सही तरीका नहीं है इस signature को select करने का तो हम इस signature को आखिरकार select करेंगे कैसे तो इसको select करने के लिए हम use करेंगे channels का आपको याद होगा मैंने channels आपको करवाया था और इस channel के मदद से मैंने sky को select करना सिखाया था आपको ठीक है? बट आज हम क्या करेंगे? चैनल के मदद से signature को select करेंगे ठीक है? तो आपको simply क्या करना है चैनल को click कर लेना है यहाँ पे और यहाँ पे हम select करेंगे red channel को तो देखेReD channel को देखे मैंने यहां select किया यह जो मेरी picture थी वो देखे black and white में convert हो गई अब आप पूछेंगे कि आपने red channel ही क्यों यहां पर select किया वो मैं बता देता हूँ आपको वो इसलिए मैंने यहां पर red channel select किया क्योंकि red color की अंदर जो contrast होता है वो काफी ज़्यादा मातर में होता है अगर मैं यहां पर blue ले लेता तो देखे यहां पर इतना अच्छा contrast आपको देखने को नहीं मिलेगा और जो blue है वो थोड़े light जो colors होते है उसको select करता है इसलिए मैं यहां पर red जो channel है इसका use कर रहा हूँ ठीक है इसके बाद अभी देखिए इसका जो background है एकदम gray type का यहां पर हो रखा है ठीक है तो हमें क्या करना पड़ेगा इसका background है इसको white पूरा करना पड़ेगा और इसको पूरा black ठीक है तो इसके लिए आप यहां पर curve का use कर सकते हैं simple आप image में आएंगे, adjustment में आएंगे और आपको यहां पर curve जो option है वो देखने को मिल जाएगा और इसके shortcut key भी है ctrl plus m आप चाहें तो shortcut key से भी इसको open कर सकते है तो मैंने इस पर click किया तो यहां पर red channel वाला जो curve है वो open हो गया ठीक है उसके बाद simply आपको करना किया है यहां जो point देखने इसको थोड़ा और आप इस साइड की और लेके आएंगे इधर की हो तो देखिए एकदम यह white हो जाएगा जब background एकदम इस तरह की से white हो जाए और आपका जो लिखा हुआ signature वो black हो जाए तो इस case पर आपको क्या करना है OK के button पर click कर देना है उसके बाद हम ही क पूरा आपका select हो जाएगा कैसे होगा simple आप यहाँ पर देखिए यह वाला option देख पारें load channel as selection इस पर आपको click कर लेना जैसी इस पर click करेंगे तो देखिए आपको जो signature का background है वो पूरी तरही के से यहाँ पर select हो जाएगा ठीक है बाकि इसकी एक shortcut की भी है मैं आपको बता है background की automatically हो जाएगी ठीक है तो यहाँ पर देखिए अभी क्या select हुआ है background select हुआ है मेरे को select किसको करना था signature को ठीक है तो मैं यहाँ पर क्या करूँगा जो यह मैंने selection की है इसको inverse कर दूँगा देखिए select में आईए और यहाँ पर देखिए inverse का आपको option दे रखा है ठीक है तो उमीद करता हूँ आपको समझ में आ गया किस तरीक से आपको यहाँ पर signature को select करना है इसके बाद अब आप आजाए layer के अंदर और यहाँ पर एक new layer लीजे ठीक है यहाँ पर create a new layer का option है इस पर मैं click करता हूँ तो देखिए यहाँ पर एक transparent layer आ गई है ठीक है अब आप ज selection के अंदर हम लोग color fill कर देंगे ठीक है कैसे color fill करेंगे इस selection के अंदर simple यहाँ आईए adjustment layer के अंदर और इसके अंदर आप select कर लीजे solid color को जैसे इसको select करेंगे इसके बाद आपको जिस color का signature अपना बनाना होगा वह color आप यहाँ पर लिल दीजे ठीक है जैसे कि मेरे को अग signature पूरा बनके यहाँ पर तयार हो गया और देखे बिल्गुल transparent signature यह मेरा बना है अब मैं इसे जहां चाहें वहाँ इस्तमाल कर सकता हूँ ठीक है तो आप क्या करिए सबसे पहले इसको save करके रख लिजे ताकि आप इसे कहीं भी इस्तमाल कर सके तो आप इसे save करेंगे कैसे उसको देख लिजे ठीक है तो save करने के लिए simple file में जाएंगे save as option पे जाएंगे और इस signature को आप png format में save करेंगे ठीक है क्योंकि हमें इसका background transparent रखना है ठीक है तो मैं यहाँ पे png को इस तरह के select कर लेता हूँ format में और यहाँ पे sign इस तरह के से मैं इसका नाम दे दूँ है तो चलिए जो sign मैंने अभी save करेंगे रखा है उसको open कर लेता हूँ double click किया मैंने तो यहाँ पे देखिए यह raw sign था जो मैंने photo click किया था और यह वह sign है जो अभी हमने बनाया है ठीक है इसको मैं open कर लूँगा तो देखिए यह signature आ गया और मैं किसमें लगाना इस signature को इस यह letter के अंदर यह देख रहे हैं इसके अंदर तो simple मैं signature को इस तरीक से यहां से उठा लूँगा drag and drop कर दूँगा और इसमें यह आ जाएगा ठीक है इसके बाद आप जहां रखना चाहें जहां लगाना चाहें signature को छोटा बड़ा करके लगा सकते हैं तो मैं control T करता हूँ औ और में को कहां लगाना है यहां लगाना है जिससे तो मैंने इसे यहां इस तरीक से set कर लिया ठीक है इसके बाद जो यह photo है इसको मैं save कर लेता हूँ तो आपको जो quality है वो और भी अच्छी यहां पर दिखाए दीगी अभी तो आपको थोड़ी साफ quality नहीं दिख रही होग में ठीक है क्योंकि मेरे को इसको transparent नहीं रखना इसी वज़से मैं इसे jpeg format में select कर रहा हूँ ठीक है save के button पे click करता हूँ ok के button पे click करूँगा तो यह save हो गया ठीक है यह देखिए यह दा paper one के नाम से मैंने इसे save किया था open करता हूँ इसको मैं तो देखिए यहां पे किस तरीके का signature यहां पे perfectly आपका आ गया है तो अमीद करता हूँ कि आपको समझ में आ गया होगा कि आप किस तरीके से अपना digital signature बनाएंगे और किस तरीके से आप उसे कहीं भी इस्तमाल कर सकते हैं जहां आप उसे इस्तमाल करना चाहते हैं ठीक है और यह देखिए यह दहां हम इस signature को बना देजेगा तो अमीद करता हूँ कि आज की इस वीडियो के अंदर जो भी मैंने आपको बताया है यह सब कुछ आपके बहुत ही काम का है और आपके real life में बहुत ही काम आने वाला है तो इस वीडियो को आप जवर से एक like कर दीजेगा क्योंकि आपके like करने से हम में motivation मिलता है अगर आप चाहते हैं इसी तरीके की interesting video जो आपके real life से जुड़ी हो जिसे आप real life में use कर रहे हो वैसी चीज़े अगर आप सीखना चाहते हैं जैसे कि मैंने इस signature वाली वीडियो में आपको बताया तो आप हमाई चैनल को subscribe कर लिजे क्योंकि ऐसी ही बहुत पर अपलोड करता जाता हूं okay so आज की video में सिफ इतना ही so मिलते हैं next video में so thanks for watching our video have a nice day